नमस्कार, Next nine news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल। महाराष्ट्र की सियासत जिस कदर इस वक्त गरमाई हुई है, उससे लगातार ये कयास लगाए जा रहे हैं कि eknath shinde की मुख्यमंत्री कुर्सी जल्द ही जाने वाली है। जी हां, ajit pawar के बयान से जो हलचल इस वक्त मची हुई है, उससे कहीं ना कहीं कयास लगाए जा रहे हैं कि eknath shinde से सीएम कुर्सी छीनी जा सकती है और ajit pawar ही eknath shinde से सीएम कुर्सी छीनेंगे। जी हां, ajit pawar ने साफ तौर पर अपने बयान में कहा है कि वो सौ प्रतिशत सीएम बनना चाहते हैं। अब इस पूरे मामले पर जब sanjay raut से पूछा गया कि eknath shinde की कुर्सी क्या जा सकती है और ajit pawar को सीएम पद के लिए दावेदारी पेश करने का मौका दिया जा सकता है, तो sanjay raut ने क्या कुछ कहा वो आपको बता देते हैं। दरअसल sanjay raut ने पत्रकारों से कहा कि कौन मुख्यमंत्री बनना नहीं चाहेगा और ajit pawar मुख्यमंत्री बनने के लिए सक्षम है। वो कई सालों से राजनीति में है, उनको काफी अनुभव भी है और वो कई बार मंत्री भी रहे हैं। उनके पास सबसे ज्यादा बार उप मुख्यमंत्री पद पर रहने का रिकॉर्ड है। हर कोई सोचता है कि उसे मुख्यमंत्री बनना चाहिए और इसी बयान पर sanjay raut ने ये साफ तौर पर कहा कि हर कोई चाहता है कि मुख्यमंत्री बनना चाहिए और ajit pawar को पूरी तरीके से ये मौका मिलना भी चाहिए। और sanjay raut जिस तरीके से ajit pawar का समर्थन करते हुए नजर आ रहे हैं और महाराष्ट्र में सियासत जिस कदर गरमाई हुई है, वो साफ तौर पर यह दर्शा रहा है कि महाराष्ट्र की सियासत में जल्द ही कोई बड़ा बदलाव होने वाला है। जी हाँ, eknath shinde और देवेंद्र फडणवीस के बीच में जिस कदर सियासी घमासान चल रहा है सीटों के बंटवारे को लेकर के, वो ये दर्शा रहा है कि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी में एक बड़ी फूट देखने को मिल सकती है। यानी कि भारतीय जनता पार्टी और eknath shinde जिस कदर आ, सब कुछ ठीक होने का दावा कर रहे हैं कि दोनों के बीच में सब कुछ ठीक है, उसके बीच में ये लगातार कयास लगाए जा रहे हैं कि आखिरकार eknath shinde की कुर्सी जा सकती है, यानी कि सीएम पद की कुर्सी उनकी जा सकती है। आपको बता दें, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से शिवसेना चुनाव चिन्ह को लेकर के जल्द ही फैसला आने वाला है, लेकिन फैसला जो है फिलहाल सुरक्षित रखा गया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, लेकिन अंतिम फैसला जल्द ही आ सकता है। और कहा जा रहा है कि उद्धव ठाकरे के हक में अगर ये फैसला आता है तो eknath shinde की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। चुनाव चिन्ह अगर उद्धव ठाकरे को दोबारा वापस मिल जाता है तो कहीं ना कहीं उद्धव ठाकरे दोबारा से सत्ता में वापसी कर सकते हैं और सीएम पद की कुर्सी भी उनको मिल सकती है। ऐसे में eknath shinde के पास आने वाले समय में क्या कुछ विकल्प होगा, इसको लेकर के चर्चाएं जो है वो तेज हो गई हैं। आपकी इस पूरे मामले पर क्या कुछ प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Next nine news.